कि हमारा कुछ भी एक भी पॉइंट चूटने वाला है कुछ भी नहीं चूटने दिया जाएगा चलिए सर यहाँ पे देखिए आप सबसे पहले मैंने बोला कि Mr. X है उसने एक एसिट परचेस किया रुपीज 10,000 या वन लेक का खरीदा था एक चार दो हजार पंद्रा में और इस एसिट को इसने सोल्ड कर दिया सोल्ड कब किया सर इसने सोल्ड किया 31,3,2,022 में कितने का बेच दिया सर 20,000,000 रुपे का बेच दिया ठीक है बड़ा सिंपल सा है और बेचने के पीछे लॉजिक क्या था जो Mr. X था वो इस घर में रहके परिशान हो गया था आस प्रोडोस के मौहूल से परिशान हो गया था उसने ये घर बेच दिया है और इसने क्या करा सर अभी फिलहाल के लिए ये कहां रह रहा है मैं बता देता हूँ ये अभी फिलहाल के लिए मान लेते हैं जो रह रहा है वो डेली में रह रहा है चाहता है और वहां पे इसने एक प्रॉपर्टी ले भी लिया है और प्रॉपर्टी मैं एक अजंशन ले रहा हूं देखो वहां 20 लाग की प्रॉपर्टी तो है नहीं लेकिन मैं बोल रहा हूं कि उसने एक 19 लाग का property वहाँ पे खरीद लिया है रहने के लिए तो सर ये कहानी है इसके पीछे की लेकिन मुझे कहानी का अंसर नहीं जानना मुझे जानना ही कि यहाँ पे capital gain होगा कितने का तो आप फटा फट से indexation लगा के जैसे आपको सिखाया था मैंने कौन बताएगा मैं दो मिनिट का वक्त दूँगा और आपको capital gain यहाँ मुझे बताना है जस्ट के सर capital gain कितना होगा पटा फट से capital gain बस मैं जानना चाहता हूँ capital gain क्योंकि कुछ start करने से पहले हम कुछ बातों पे ध्यान दखेंगे बताएगे फटा फट capital gain क्या होगा सर नो capital gain बच्चे कह रहे हैं सर capital gain ही नहीं होगा अच्छा मतलब कम आ गया कि ज़्यादा मैंने कुछ चलिए मैं थोड़ा महंगा बेच दू क्या तब हो जाएगा न साइद मैंने लगता है अपना घर सस्ता बेच दिया है इसलिए नहीं आ रहा है मैं थोड़ा महंगा बेचता हूँ 50 लाग का चलिए अब तो हो जाएगा 50 लाग का साइद मेरा एक्जामपल थोड़ा गलत हो गया कोई बात नहीं मैं 50 लाख रुपय का अपना घर बेच रहा हूँ अब बताईए अभी भी बच्चे कह रहे हैं नो अभी भी नहीं आएगा ऐसा क्या हो गया मुझे अब साइद मेरे इसाब से कुछ बच्चों ने अगर थोड़ा बहुत मैं पता है क्या इस कहानी की मैं बाती नहीं कर रहा सर ये कहानी है ही नहीं ये कहानी तो मैंने इसकी मजबूरी बताया इसको आपको consider नहीं करना है निकालते टाइम पे आपके सामने सिर्फ ये ही सवाल है इसके कहानी की मजबूरी मैंने बताईए अभी मजबूरी को आप incorporate मत करिये सिर्फ मुझे इसके हिसाब से बताईए बच्चे कह रहे हैं साथ मन साथ मेने हुए यहां से पंदरा में खरीदा है सर साथ मेने कैसे से हुए अभी शेख ने निकाल दिया 47,29,060 हो गया कुछ बच्चे 18,00,000 बता रहे हैं कितने आ रहे हैं बताईए आपके सामने इसलिए मैंने इंडेक्सेशन भी रखा है बताईए आपके सामने इंडेक्सेशन भी रखा है सर चप्टर स्थार्ट होने से पहले थोड़ा सो तो पता चले जल्दी बताईए मैं आपका इंतिजार कर रहा हूँ, वेट कर रहा हूँ कीर्ती का जवाब आया है 48,75,197 अलग-अलग बच्चों का आंसर आ रहा है, मैं भी करके देखना चाहूँगा कर वी अपको जल्दी जल्दी बता दे, चलिए अब मैं बता देता हूँ, मैं भी कैलकुलेट कर लेता हूँ, सबसे पहले सर सेल्स, और सेल्स की हम बात करें तो मैंने बेचा है 50 लाग का, माइनस कुछ तो है नहीं, तो सर यही आ जाएगा नेट सेल कंसिडरेशन, पचास लाग, माइनस कर देंगे, कॉस्ट ओफ एक्योजेशन, तो सर एक लाग, और सर खरीदा है मैंने 2015, 16 लगेगा, तो 2015, 16 देखें, यहाँ पे है 254, और multiply किसे करेंगे सर, multiply हमें करना है किस से, multiply कर देते हैं, यहाँ पे हमारा current year 317, पताइए इस सवाल को solve करके क्या आया, एक लाग, 24 अजार, 803 आया, अब देन इसको माइनस कर देंगे, तो माइनस करने के बाद क्या आया, 48,75,190 अब देखिए यहाँ पे हर बच्चों का अलग आ सकता है किसी का 183 आ सकता है 150 आ सकता है 205 आ सकता है तो एप्रॉक्स है यह ठीक है न क्योंकि पॉइंट की वज़े से होगा एप्रॉक्स है यह पॉइंट की वज़े से रहेगा यह शौट्रम क्यापिटल गेन है या ना सर यह शौट्रम क्यों होगा देखिए आपको लॉग्ट्रम के लिए कितने महिने काउंट करना है 24 महिने क्या पंदरा से लेके 22 तक 24 महिने हो रहे हैं बहुत ज़्यादा हो रहे हैं 24 महिने से तो आपका क्या होगा ये long term कौन सा capital gain होगा long term समझ में आई बात आपको कहानी अब start करते हैं यहां तक किसी को doubt है तो हम आगे बढ़ जाए क्योंकि यहीं से main point मुझे start करना है आज का जो बहुत major part रहेगा theoretical बोल लो practical बोल लो whatever name call कर लो आप बस एक सवाल में सर थियोरी कितने अरे अभी ये सारी बाते करने का वक्त नहीं रहा कि थियोरी कितने का है ये कितने का है सारी चीजे हर class में बताई जाएगे थियोरी वाले section में भी मैं 3-4 chapter हो जाए तो मैं आपके लिए पूरा बताऊंगा कि इसमें से इतने marks का ये आएगा इसमें से इतने marks का ये आएगा अभी सिर्फ आज बहुत important topic है पूरे chapter की जान करवाने वाला हूं मैं आज जो कि मान के चलो एक तरीके से अगर जिसको ये वाला topic नहीं आता नहीं है मैं PCP छुड़वा दूँ आपको आता क्या है आपको फिर कुछ नहीं आ रहा PCP में सेम आज वाला ऐसे ही है अगर आज वाला point आपने छोड़ दिया तो क्या आता है कुछ नहीं आता capital gain में सारा चीज आज इस पर बस focus करना है हमें सार capital gain के बस खतम कर देंगे चिंता मत कर आप चिंता ज्यादा कर रहे हो काम नहीं कर रहे है येस बीकों प्रोग्राम में PGPP भी आएगा आप देखो कमेंट पर मैं ध्यान नहीं दे रहा बच्चे अमतलब इधर उदर का सवाल ज्यादा पूछ रहे हैं मेरे सवाल का जवाब ही नहीं दे रहे कि भाई आपको यह आया या नहीं आया समझ में यहां तक आगया तो आगे बढ़ें चली आगे बढ़ जाते हैं अब आपको ध्यान से सुनना है मेरी बातों को अब देखो यह जो हमारे सामने जो परसन है मेरे पास नहीं है कि इसकी नहीं मेरी की ही है तो अगर हम बात करें न तो यह जो व्यक्ति है किस व्यक्ति की मैं बात कर रहा हूँ आप भी सूचिएगा अब मैं इसका टेक्स भी निकालके दिखाता हूँ सर टेक्स टेक्स आएगा 48,75,196 सरकार कहता है सर हम लेंगे 20% तो सर 20% कितने का टेक्स आया बताइए 20% टेक्स कितने का आया सर 20% आएगा 48,75,196 का 20% सर 9,75,039 और नया घर जो यह खरीद रहा है जीके में महंगा कर देते हैं क्योंकि बेचा महंगा तो महंगा अब यह घर प्लान कर रहा है खरीदने का सर जितने का बेचा उतने का तो खरीद लें बस सिफ्टिंग तो कर रहा है 50,00,00,00 रुपे का सरकार ने क्या करा 10,00,00,00 रुपे इसके जीब से जटक लिए एपरोक्स 10,00,00, बेचा कितने का मकान 50,00, इसके जीब में कितने आए 40,00,00,00 हाए अब ये इंसान क्या अपने इच्छा से वहाँ पे जातो रहा है लेकिन बहुत मजबूरी में यहाँ पे इसको रहने का मतलब कि ऐसा एंवाइर्मेंट नहीं मिल रहा आज पर उससे जगड़ा होता रहता है इसलिए इसमें सोचा है यहाँ से बेच के चलो कहीं और ले लेते हैं तो इसके मन में क्या चल रहा है इस मकान को बेचे और दूसरे जग़ा सिफ्ट हो जाए इस व्यक्ति के मन में बिल्कुल भी एक परसेंट भी यह सवाल नहीं है कि हम मकान को बेच के पैसा कमाएं इसके मन में यह नहीं है कि हम मकान को महंगा बेच के सस्ता खरीद लें ऐसा नहीं है यह मजबूरन कहीं और सिफ्ट हो रहा है और सरकार आप इसके उपर टेक्स लगा रहे है और वो भी बोल रहे सर आपका capital assets और capital gain लगाएंगे तो एक तरीके से यह तो कभी जाई नहीं पाएगा एक दिन बड़ी दिक्कत हो जाएगी तो क्या आपको लगता नहीं कि यह एक problem है अगर कोई घर अपना बेच रहा है किसी reasons की वज़े से कहीं और जा रहा है तो सरकार को उस पे capital gain नहीं लेना चाहिए ऐसा होना चाहिए तो सरकार से सभी ने request किया और government से बोला सर यह जो आप tax ले रहे हैं ना इस tax के उपर capital gain अगर नहीं लगता तो यह इंसान साइद बहुत easily कहीं दूसरी जगह transfer हो जाता सरकार ने बोला बात तो ठीक है उन्होंने कहा चलो हम कुछ provision लेके आते हैं खर किसी के लिए कुछ न कुछ provision लेके आएंगे provision क्या कहा कि आब आगे से कभी भी ऐसा case हुआ न कि कोई वेक्ति घर बेच के अपना एक घर खरीद ले घर को बेच कर एक घर खरीदता है कोई भी person घर को बेच दिया और घर खरीदता है रेजिडेंशल बेचता है और रेजिडेंशल खरीद लेता है commercial की बात नहीं हुए रेजिडेंशल बेचके रेजिडेंशल खरीद लेता है तो हम ऐसा करेंगे उसका capital gain ये है और जितने का घर खरीदेगा न वो यहाँ पर minus कर देंगे हम section 54 series के अंदर deduction जैसे मालो इसने 50 का खरीदा है इसका capital gain बन रहा था 48 तो मैंने बोला जा भाई Mr. X तेरे को माफ किया तेरा capital gain कर दिया 0 अब तो कोई समस्या नहीं क्या ये capital gain भरेगा मैंने बोला अगर आपने घर बेच करके कोई घर खरीदा है capital gain हुआ लेकिन जितने का आपने घर खरीदा है वो आपका minus करने दे देंगे लेकिन यहाँ पर condition के जितना capital gain है वो या जितने का घर खरीदा है तो देखा जाए तो इसका tax बन रहा था 48,75,196 रुपए इसने घर तो 50 का खरीदा है तो यहाँ पर government एक section लेके आता है जिस section का नाम और जिस section का नमबर है हम एक-एक section को देखेंगे section है 54 सर section 54 की series करेंगे section 54 क्या कहता है पर पर चाइए पर चाइज पर जैसे पर जाइज पर फड़ोतेज, रखना 1, is Capital Green Arise Residential House Property, यह सारी बाते मैं रफली लिख रहा हूँ यह सारी बाते लिखी लिखाएं आपको मिल जाएगी बस अभी पहले आपने concept समझना है सरकार ने कहा भई SSC अगर कोई व्यक्ति आज के बाद कोई भी घर बेच के कहीं और सिफ्ट हो रहा है और वहाँ दूसरी जगा वो घर खरीद लेता है तो हम क्या करेंगे जितना capital gain हो रहा है घर बेचने की वज़े से उसमें से हम minus कर देंगे मतलब सर इस व्यक्ति की कहानी देख लो आप ये अपना घर बेच के कहीं और सिफ्ट हो रहा था जिसका capital gain हो रहा था तो सरकार ने बोला अगर कोई नया घर खरीद होगे तो हम क्या कर देंगे उसका amount जितना भी हो minus कर देंगे ताकि आपका intention नहीं है कि आप पैसा कमाना सिर्फ इसलिए सर साथ के साथ जब ऐसा word बोला गया तो यहाँ एक problem create हुआ problem create ये हुआ कि जो घर है वो खरीदना कब है कब आपको ये घर खरीदना है क्योंकि एक घर खरीदने का decision काफी लंबा समय ले लेता है घर खरीदने का decision लंबा समय लेता है आपको बोल दूँ मैं कि घर खरीदना है तो आप बहुत जगे property देखोगे जब पसंद आएगा तो लोगे उसमें साल भर भी लग सकता है दो साल भी लग सकता है ताइम तो लगेगा आपने 2020 के अंदर घर बेचा है तो 2020 में CG कैलकुलेट होगा आपको घर खरीदने में दो साल लगने वाले हैं आप घर नहीं खरीद पारे तो 2020 में तो आप घर नहीं खरीद पाए नहीं खरीद पाए ना घर तो 2020 में तो आपका capital gain लग जाएगा तो public ने का सारा अगर ये provision में थोड़ा changes किया जाए इस provision में क्या implementation करिए कि हम जब घर बेचेने तो हमें कुछ समय भी दीजिए उस घर को खरीदने का नहीं तो होगा क्या हमसे एक साल बीथ जाएगा हम ढूनते रहेंगे जल्दवाजी में फिर ऐसी जगह घर ले लेंगे फिर अगले बार वही कहानी हो जाएगी गौर्वर्मेंट ने का ठीक है भाई तेरा जो भी पैसा तुने capital gain जो भी पैसा तुने यहाँ पे करा है मान लेते तुने 50 लाख रुपे का घर बेचा है तुझे समय चाहिए तो इस पैसे को जमा कर इस पैसे को जमा करो deposit करो सर कहाँ deposit करना है गौर्वर्मेंट ने बोला हम बताएंगे अगर तुने यह पैसा deposit कर दिया सर यह कैसे बनेगा आपको कही नियर बैंक में जाना है और बैंक में जाके एक बोलना है कि हमें capital gain deposit अकाउंट खुलवाना है और अब वहाँ पैसे जमा कर दो तो हम ऐसा करेंगे ना 2020 के अंदर 13 सबसे पहले तो निकाल देंगे मान लेते हैं सेल्स तुने क्या एक करोड का और तेरा पर्चेस था सपोस कर 50 या 60 लाग का तेरा capital gain कितना आ गया cg 40 लाग अब तु cg एक करोड तेरे pocket में है ना तो एक करोड में से कितने amount तुने जमा करवा है उसने बोला कि मैंने 70 लाग रुपे जमा करवा दिया नहीं बोलेंगे तुझे deduction मिल जाएगा पूरे 40 लाग का और तुझे tax कितना देना है यानि सर बात कुछ समझ में नहीं आई एक करोड का शेल किया 30 लाग का खरीदा मतलब का खरीदा था तो 40 लाग की income अब पैसे ये लेके घूम रहा है कितने पैसे लेके घूम रहा है अपने पॉकेट में एक करोड गरे परचेस पहले किया था अब CG कैसे निकालोगे, पहले कितने का खरीदा था, एक करोड का, पहले कितने का खरीदा था, CG कितना आया, 40, तो आपके pocket में कितने पैसे लेके घुम रहे हो, 1CR है मेरे pocket में, सोच रहे हैं, घर खरीदेंगे, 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 रिटन फाइल करने की data आ गई, अगर return file करने से पहले खरीद लोगे तो tension नहीं है, तब तो minus कर देंगे हम, लेकिन return file करने की data आ गई, हमें income tax officer को जवाब देना है, हमें बताना है अपने income का detail, ऐसे situation में मैं income tax department में जाऊंगा, तो बोलूँगा भई आभी घर नहीं खरीदा, तो government ने बोला घर नहीं खरीद किसी ने हो सकता 31 March कोई बेचाओ, एक दिन में खरीद लेगा घर वो, समय तो चाहिए, और एक दिन बादी कौन सा साल आ जाएगा, next year आ जाएगा, तो उसने बोला समय तो चाहिए, तो बोला समय चाहिए, तो हम दे तो रहे हैं, तो जा deposit कर, इसने क्या करा, यहाँ पे जाक 30,000,000 वाला फड़ा क्या है, मैं अगर 40 जमा करता तो क्या होता, बोला फिर मैं तुझे 40 माइनस करने के लिए दे देता और तुझे 13 टेक्स बनता, बोला सर अगर मैं 50 करता तो क्या होता, माइनस में चले जाता, क्या बोला नहीं, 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 पचास करता तो maximum limit यही रह कि अगर हमने घर बेच के और घर खरीदा है अगर उसी टाइम खरीद लिया तो तो माइनस करना अलाउड है लेकिन थोड़ा भी डिले हुआ तो पैसे को जमा करा देंगे कहां पर जाके क्यापिटल गेन डेपॉजिट के अंदर वहां भी आज वगएर भी मिलेगा एक विक्ति आया और उसने बुला सर आप इस बात की बात कर रहे हैं उसने कहा कि सर मैंने एक अपना घर था इस घर को मैंने बेच दिया वन सी आर का और इसको मैंने परचेज किया था सर 60 लेक का तो मेरा क्यापिटल गेन आपने बता दिया 40 लेक का मैं एक करोड से जादा महंगा बजट करके चल रहा हूं कि एक बहुत बड़ा घर बनाने वाला हूं अपने रहने के लिए छोटे घर में मेरा नहीं था तो मैं बेच के जा रहा हूं मैंने एक कापटल गेन डिपोजिट में अभी जमा नहीं कराय अभी सिर्फ मैंने घर बनवाने में सिर्फ और सिर्फ मैंने कितने लगाएं सर अभी मैंने सिर्फ लगाएं घर बनवाने में 10 लाख ही लगाएं क्योंकि एकदम से ऐसा थोड़ी है एक तो है कि बना बनाया घर खरीद लिया तो ठीक अब बनवाने की बात चल रही है तो बनवाने में तो मैं दसी माइनस करूँआ क्या गवर्मेंट ने कहा रुख जाओ आपका भी समस्या का सोल्यूशन है आप पैसे को जमा करिए CG में यानि Capital Gain Deposit में जितना Capital Gain Deposit में जमा कर लेंगे आपको यहां से माइनस करने के लिए हम अलाउट कर देंगे लेकिन हमारा सर्थ यह है कि यह घर जो बना रहे हो ना ताज मेल मत बना देना तीन साल के अंदर अंदर बना के दिखाना है आपको यानि तीन साल के अंदर construction करके देना अगर तीन सालों तक आपके पैसे CG में पड़े रहना तो हम मान लेंगे आपका intention ही नहीं था घर बनाने क और हम आपका पूरा का पूरा उठाके taxable कर देंगे उसको यानि अगर कोई भी पैसा आपने capital gain deposit में करवाया है तो सर बनाने के लिए आपको वक्त दिया गया कितना वक्त दिया गया है तीन साल तो सर पिछले example में भी तो जमा करवाया था वहाँ पे हमने बनवाया नहीं त चाहिए तो सर आप capital gain deposit में रखिए और अपने income tax के लिए minus कर लीजिए और minus करने के बाद फिर फर्दर दो साल के अंदर घर खरीद लिजिए अगर दो साल से delay होंगे तो जो आपने minus किया है वो उठाके taxable कर देंगे आगे लेकिन अगर बनवाने का case है तो आपको कितना ती सार एक और person आया उसमें बोला सर ये कहानी समझ में आ गया बनवाने के लिए भी time मिल गया खरीदने के लिए भी time मिल गया और उस साल में कर ले तो आप क्या दो के time मज़े तो उस साल खरीदी लिया लेकिन what about मैं planning करके चलता हूँ मैं बहुत planner हूँ मैंने एक साल पहले पह खरीद लेते हैं पैसे पड़े हुए FD कर रखें इसको तुड़वा के घर खरीदते हैं वो घर खरीदेंगे ये बेचिंग और वहां सिफ्ट हो जाएंगे हो सकता है ने ऐसा क्योंकि आप मकान अगर किरायदार हो तो पहले मकान ढूंड लोगे तब खाली करोगे खाली कर कर दूंड़ोगे तो रोड पर ही रहना पड़ेगा घर तो तो गौर्मेंट ने बोला बात तो सही है यह है फिर गौर्मेंट प्रोविजर में एक और लाइन एड करता है कि अगर किसी ने एक साल पहले भी घर खरीदा हो ऐसा नहीं कि आपने 50 साल पहले खरीद लिया हो इत कहां मिलेगा सेक्शन अब लोगों ने क्या करा इसका सरकार ने बताया सेंपल प्रोविजर था अब लोगों ने इसका गलत फाइदा स्टार्ट कर दिया अब जब गलत फाइदा उठाना स्टार्ट कर दिया तो उसमें सरकार को कुछ रिस्ट्रक्शन लगाने पड़ गए capital gain नहीं देना होगा लेकिन अगर आप बनवाने के लिए आप वेट करते हैं तो तीन साल का वक्त आगे दे दिया गया है पैसा लेकिन pocket में नहीं होना चीए कहां पे होना चीए capital gain और अगर आप नया घर plan कर रहे हैं खरीदने के लिए तो दो साल में भहिया खरीद लेना और अगर आपने एक साल पहले भी खरीद रखा है तो वो भी allowed होगा उसी साल खरीदा तब तो है यह done तब तो कोई दिक्कत वाली बात capital gain deposit में से पैसा construction वाले तीन साल में निकाल लेना और बिना construction वाले दो साल में निकालने जरूरी है और उससे पैसा निकाल के अगर party वाटी कुछ भी कर लिए तो फिर taxable हो जागा परपस सिर्फ घर खरीदना ही होना वो देखो simple सी बात है income tax वाले तो आपके उपर इल्जाम लगा देंगे कि आपने घर नहीं खरीदा प्रूफ करना आपके जिम्मेदारी है वो तो इल्जाम लगाएंगे प्रूफ आपको करना होगा income tax का notice आता है तो notice का मतलब क्या है भाई तेरे पास 5 करोड के income है तो हम घबरा के से जाते हैं अगर है तो घबरा रहा है नहीं है तो भाई ही नहीं हमारे पास income तो प्रूफ करना हमारे responsibility है अब यहाँ पर लोगों ने फाइदा क्या उठाने लगा लोगों ने फाइदा क्या उठाया उसने बोला यार सरकार ने घर लेने के लिए बोला है मैंने क्या करा एक करोड का मकान बेचा और अपने रहने के लिए सिर्फ 20 लाग का मकान खरीद लिया 80 लाख बचा लिये और इसने कहा कि एक और मकान खरीद लेते हैं 30 लाख का मकान खरीद लिया बोला एक और मकान खरीद लेते हैं मैंने 50 लाख का मकान खरीद लिया बोला अलग-अलग मकान हमने खरीद लिये और ये सारे मकान जो खरीदे हैं ना इस पर किरायदार लगा दिये एक में रह रहे हैं और किरायदार तो यहाँ पर उसने टेक्स बचाने की कोशिस करी और इंकम कमाने के कोशिस करा intention यह था कि मेंगा घर बेज देते हैं एक सस्ता अपने रहनी के लिए ले लेंगा बाकी करायदार देंगे law में यह था कि अगर आप कोई घर खरीदते हो तो आपको deduction करना allowed है तो यहाँ पर क्या था simply इस वेक्ति की मैं थोड़ी से कहानी बताऊ तो sir एक करोड का sold किया इसने और इसका purchase पहले से था मान लेते हैं कि 60 lakh तो 40 lakh का benefit था और इसने सारे घर में पैसे में लगा दिया और यह चाहरा था कि मैं 40 lakh यहाँ से minus करके अपना tax क्या कर दूँ जीरो कर दूँ यह चाहरा था इसका intention यह था law ने बुला भीया तू न जादा से जादा दो घर खरी सकता इससे जादा घर खरी दे गए restriction लगा दिया दो घर खरी सकता इससे जादा नहीं खरी देगा हाला कि यहाँ पर तेरी taxable income 40 lakh बन दिया लेकिन law ने क्या कहा तू कितने घर खरी सकता है सरिफ कोई भी दो घर हम consider कर लेंगे वो तेरे उपर दे दिया मैंने कौन सा घर खरी देगा लेकिन capital gain बहुत जादा amount का भी होता है कुछ घर ऐसे भी होते हैं चोकि हजारो करोड रुपे के भी बिखते हैं तो वहाँ पर capital gain मान लो अगर 500 करोड रुपे है सौ करोड सिर्फ tax उसके उपर सैस वैस तो हटाई दो तो government ने बोला ये provision सिर्फ गरीबों के लिए है अमीर के लिए नहीं ला रहे हैं उसने बोला ये provision गरीबों के लिए है आप घर को बेचके जो नया घर खरीदेंगे ना वो दो करोड से उपर का नहीं होना चाहिए अगर नया घर नियू वाला हाउस जो आप खरीदने जा रहे हैं अगर वो टू करोड रुपीस से उपर का हुआ तो हम आपको यहां deduction नहीं करने देंगे मैं question भी लुगा और सारी चीज़े समझाऊँगा पहले एक बार इस पूरे थियोरी को समझे कि सर अगर कोई भी individual हुआ तो बोला गया सर आपको capital gain के अंदर deduction मिलता है कौन से में मिलेगा section 54 में सर क्या बेचना है सर घर बेचना है सर क्या खरीदना है घर खरीदना है कितने घर खरीदने है दो कब खरीद लेने है या तो सर तीन साल बाद बनवाना या फिर दो साल बाद खरीदना या एक साल पहले खरीद लेना कितने रुपे तक का allowed है सरिफ 2 करोड 2 करोड से उपर का हुआ तो deduction एक वेक्तिने क्या करा घर लिया और घर यहां नहीं ले रहा बोड़ा है मैं इंडिया के बाहर लूँगा law में तो यही लिखा है कि हम घर खरीदने के लिए बोला गया तो घर कहीं भी खरीद लेते हैं यूएस में खरीद लेते हैं law ने बोला भाईया इंडिया के अंदर provision है आपको घर कहां खरीदना होगा इंडिया के अंदर ही खरीदना होगा तो यह सारी बाते कहां पर लिखी है सर section 50 तो यह मैंने एक overview क्या मैंने पूरा बता दिया है आपको एक सवाल इसके उपर देख लेते हैं तो फिर हमें और ज़्यादा clarity हो जाएगा कि section 54 को किस तरीके से apply किया जाए इसको मैं एक summary बना देता हूँ कि section 54 क्या कहता है section 54 क्या कहता है कहता है who किसको मिलेगा individual sir capital gain कौन सा होना चाहिए sir long term वाले पे मिलेगा ऐसा नहीं कि आपने 10 दिन पहले घर खरीदा था बेच दिया capital gain हुआ फिर एक घर खरीद लिया तो short term capital gain पे allowed नहीं किस पे मिलेगा ये long term sir what purchase क्या खरीदोगे sir आपको खरीदना है residential house sir long term capital gain किस से होना चाहिए from residential house इसके बाद sir when purchase sir कब purchase करेंगे अगर आप खरीद सकते हो before one year or after two year and for construction कितने साल में तीन साल में हो जाना चाहिए complete सर घर कहां खरीदना है where sir in India sir कितने घर खरीदना है how many तो sir आपको खरीदना है two house maximum है ये sir कितने का खरीदना है amount सर दो करोड रुपए से जादा का नहीं होना चाहिए ये सारा मैंने चार्ट में बनाये हुए अभी मैं दिखा दूँगा और वो समझ में भी आ जाएगा पच्चे करें दो करोड गरीब सरकार तो इसी को मानती है गरीब अभी तो फिलाल पहले यहां तक देखिए समझ में आया कुछ ये प्रोविजन जो अपला है एक सवाल इसके उपर देख लेते हैं फटा फट से मैं एक सवाल आपको करवाता हूँ ताकि आपको सेक्षन समझ में आता जाए और बहुत इंपॉर्टेंट सेक्षन है इसके उपर पूरी थियूरी आएगे जितने मैंने अभी 10-15 मिनिट जो भी आपसे बाते करी है ये पूरा एजटिज आपको थियूरी में लिखना है 6 मार्क्स का ये 10 मार्क्स का थियूरी पूछा ही पूछा जाता है सर कैपिटल गेन, कैपिटल गेन कैपिटल गेन कैपिटल गेन झाल झाल चलिए सवाल आपके सामने हैं अभी दिखाते हैं झाल एक छोटी सी बात आपको बताना भूल गया कि जो नया घर खरीदेंगे उसके उपर भी गवर्मेंट ने restriction लगाया हुआ है कि सर आपको चार साल तक तीन साल तक नहीं बेचना मैं दुबारा रिपीट कर दूँ आपको चलिए अभी question के अंदर कर लें सर एक छोटी सी बात बताना भूल गया सर क्या बताना भूल गया कि जो नए वाला घर खरीदा है ना उसको भी तीन सालों तक नहीं बेचना एक सवाल देख लेते हैं फिर हम theory पढ़ लेंगे क्योंकि practical देखने के बाद फिर theory ज़्यादा समझवें आएगा हमें तो चलिए एक सवाल देखते हैं आपके अभी book के ही question चलेंगे क्योंकि basic basic concept पे है जिनके पास book है grease आहुजा वो book में देख सकते हैं जिनके पास नहीं है सामने question तो मैं display करवाई रहूं आपके लिए चलिए सर सवाल क्या कहता है देखते हैं question को पढ़ लेते हैं कहता है improvement के लिए during the 2006 or 7 he purchased a new house 21-10-2021 मतलब same year में ही इसने खरीद लिए यानि दो साल बाद की तो कोई कहानी नहीं है तीन साल बाद की भी कोई कहानी नहीं है इसने कब खरीदा है same में कितने का खरीदा सर आठ लाख पचास का this house was also sold इस घर को भी इसने बेच दिया 2000-22 में कितने का और he purchased another house इसने एक और घर खरीद लिया 2022 में आठ लाख रुपए का compute capital gain for 22,23 और 23,24 पहले तो हम 22,23 का समझ लेते हैं ठीक है पहले तो हम 22,23 का समझ लेंगे कि क्या होने वाला है या मैं इस सवाल को दो पार्ट में कराना चाहूँगा एक थोड़ा सा चली बाइस कोई बात नहीं बहुत सिंपल यह है इतना तो हम कर सकते हैं सर यह हम कर रहे हैं 22,23 असेस्मेंट येर सबसे पहले सेल्स सर कितने का बेचा इसने 30 लाग एक्सपेंस है नहीं तो यही आ जाएगा हमारा नेट सेल कंसीडरेशन लेस कॉस्ट ओफ एक्यूजेशन सर खरीदा था इसने पांच बीस का और कितने का इंडेक्सेशन देखते हैं 317 तो करेंट येर का आई रहा है आप चेक करिए सर कब का चेक करना है 2004 से पांच का कुस्ट ने बोला है खरीदा था नई पांच और छे होगा पांच और छे का आप बताईए फटा फट क्या है पांच और छे का नहीं पता तो यहां देख लेते हैं पांच और छे पांच और छे एक सो सर 117 है 117 इसको सॉल्व किया जाए क्या रहा है इसको सॉल्व करने के बन पांच लाग बीस अजार डिवाइड़ बाई 117 इंटू में 317 यह आगया 1,4 0 हाँ 1,4,0 एक बार और आठ फे तो जगे बनानी पड़ेगे सर यहां पर आगया long term capital gain long term cg minus कर दें अगर हम इसमें से 30 लाग तो यह आजाता है हमारा 15 लाग एक यानवे हजार 111 अरे भूल गया हो तो इंप्रूमेंट लेना है इंप्रूमेंट तो भूली गए सर less COI सर इंप्रूमेंट करा था इसने घर में कितने का 270 और सर 270 में भी यही लगेगा 317 सर किस साल किया है इंप्रूमेंट इसने 6 और 7 में कुश्चन में कहता है कि 6-7 तो सर इसका इंडेक्सेशन क्या है बताईए देखना पड़ेगा भाई अपने साथ यह तो लेकर चलना है बुक के अंदर निकाल लेजिए बुक में कितने हैं 100 22 आपने 10 यर भी ले रखा है सभी बच्चों ने फिर भी अब 122 निकाल लेजिए फटा फटा आगे आने आले कोश्चन में जुरत पड़ेगा 270 डिवाइड़ बाई 122 इंटू में 317 देट इस 70 155 7 सर अब निकाल लेते हैं कापिटल गेन LTCG सर 30 लाख माइनस 140 8888 माइनस 70 1557 सर यह आगया 88 9555 यानि सर 8 लाख सर 8 लाख 89,555 8,89,555 यह आगया कापिटल गेन पहले यहां तक देखे अभी हमने इसमें जो सीखा है वो अप्लाई नहीं किया पहले यहां तक बताईए कि आपको समझ बें आया या फिर नहीं आया यहां तक बताईए आपको आया नहीं आया सर इंडेक्शन से लर्न करना बिल्कुल नहीं लर्न करना इंडेक्शेशन आपको एक्जाम में मिलेगा यहां तक हर किसी को clear है क्या अब law कहता है कि अगर आपने एक घर खरीदा है तो आपको हम exemption देंगे तो क्या इसने घर खरीदा है सवाल में देखिए तो जी हां इसने एक new residential house खरीदा है उसी साल खरीद लिया यानि हमारा taxation calculation चल रहा है एक चार दो हजार बीच से लेके 31 तीन दो हजार 21 तक सरी 22 ते इसका है न 21 बाइस होगा मैंने date थोड़ा सा एक पीछे ले लिया है यह होगा सर 21 और यह 22 हमें accounting हमें taxation हमें calculation इस time का करना है तो अगर इस साल के दोरान में आपने घर को खरीद लिया है तो कोई दिक्कत नहीं है तब तो आपके लिए कोई tension ही नहीं है इस साल के बाद अगर खरीदते हो तो आपको पैसा deposit करना होता है सर कहा deposit करना होता है इस साल के बाद खरीते हो तो आपको capital gains deposit में करना पड़ता है और सर अगर आप purchase करते हो और उस purpose के लिए करते हो तो आपको 2 साल के वक्त दिया जाएगा अगर construction करते हो आपका purpose है तो कितने साल का वक्त दिया जाएगा तीन साल का और आपने जो नया घर खरीदा है condition ये इसे बेचना नहीं है कब तक नहीं बेचना है तीन साल तर अगर तीन साल के अंदर अंदर इस घर को बेच दिया तो क्या कहानी होने वाला इस सवाल में दिख जाएगा आपको तो सर अभी तो इसने बेचा है घर और बेचने के बाद एक नया घर आठ पचास का खरीद लिया है तो अभी फिलाल जो दूसरा घर था ना जो बेचा जो घर खरीदा इसने इस साल तो नहीं बेच रही है इसने बेचा है 16,7,22 और 16,7,22 कौन से साल आ जाता है अगले साल अगले साल की देखेंगे कहानी इस साल में तो बोला सरकार को जब मैं टेक्स जमा कराने गया तो मैंने बोला सरकार गौर्मेंट मेरा 8,89,555 का कैपिटल गेन है और बता रहा हूँ मैं आपको इस साल मैंने घर भी खरीद लिया गौर्मेंट ने बोला अच्छा घर खरीद लिया है तो माइनस कर लो लेस एग्जेम्शन कर लो बोला कैसे बोला सेक्षन 54 पढ़के आईए वहाँ पर दिया है हमने आपको कितना माइनस करना है अगर आपने इससे ज़्यादा का घर खरीदा है तो इतना ही होगा इससे कम का खरीदा है तो कम वाला तो सर आपने घर खरीदा 850 कम वाला तो कम वाला माइनस होगा बाकी कितने बच गए आपके? आपके बच गए 850 माइनस करोगे तो 39 सर अब आपको इसके ओपर टेक्स देना बच नहीं सकते इसके ओपर कितना टेक्स देना है 20% दे के छुटी मैं अभी इस साल में मैं फ्यूचर नहीं जानता फ्यूचर तो कुश्चन दिखा रहा है हमें बस मैं भी इस साल की बात कर रहा हूँ अभी एगले साल में आऊंगा इस साल में ये कहानी रही होगी इसके बात की जो कहानी है ना जो यहां से बोल रहा है इसके बाद वाली कहानी वो अगले साल की बात करता है तो अगले साल की बात हम दूसरे टेवल में करेंगे यहां तक किसी बच्चे को doubt है तो बता दीजिए फटा फट से क्लियर है हर बच्चो को सर ये main ये है जो सिखाया है ये practical के अंदर भी apply होगा और theoretical के अंदर भी आएगा section 54 explain करिए अब इसके बाद अगले साल government ने बोला था भाई इस घर को न तीन साल तक नहीं बेचना लेकिन इसने क्या करा जैसे ही हमारा अगला साल स्टार्ट हुआ एक चार दो हजार बाइस से हमारा अगला साल होगा 31-3-2023 जैसे ये साल हमारा चल रहा था तो इसी साल में इसने जो ये वाला घर खरीदा था उस घर को इसने क्या करा बेच दिया कितने का बेच दिया सर इस वाले घर को इसने सर इस वाले घर को इसने बेच दिया 10 लाग का सरकार ने बोला था हमने मना किया था तुझे मना किया था कि तीन साल तक नहीं बेचना तेरी मजबूरी का मतलब कि तुम्हें क्यों दिया गया डिडेक्शन कि तुम्हारी मजबूरी थी तो सर मजबूरी ऐसा थोड़ी होता है कि हर छे मेने बाद आ जाए आपकी मजबूरी कम से कम तीन साल तो रहो आज पढ़ो उसमें पता चला आप ही बेकार हो आप ही लड़ रहे हो सबसे और benefit भी आप ही ले रहे हो तो ऐसा नहीं हो सकता ना अगर आपकी problem है तो आप तीन साल तक तो hold करिये यानि long term आपको रखना है इसे तीन साल के बाद आपने बेचना है सर लेकिन इसने तीन साल के पहले ही बेच दिया तो अब अगर इसने तीन साल के पहले बेच दिया तो क्या होगा इसके कहानी में ये देख लेते हैं सर इसके साथ जो होना है अगले साल होगा इस साल तो भाया ये डिडेक्शन लेके चुपचा बैठा हुआ है जो होना है वो अगले साल होना है इसके साथ अगले साल की कहानी मैं इधर कर देता हूँ इसको इधर shift कर देते हैं सवाल तो दिखी रहा है और यहाँ space बना के अब मैं जो यहाँ करने वाला हूँ यह कौन सा साल करने वाला हूँ दो हजार तेईस चौवेस अब दो हजार तेईस चौवेस में फिर जाएगा income tax वाले के पास के sir मेरी capital gain की calculation अब देखो कौन था यह नाम क्या था इसका Mr. G और G जाता है अगले साल और अगले साल क्या करता है देख लिजे कहता है sir sales income tax officer मैंने फिर बेचा घर 10 लाग का और sir मैंने बेचा है इसे 3 साल के अंदर यानि sir 24 महिने के अंदर तो sir मेरा यह है short term capital gain क्योंकि देखो कब बेच दिया इसने 22 में खरीदा कब था 21 में 21 से 22 में बेच रहे तो 12 महिने के आसपास ही बेच दिया इसने तो भईया यह है short term बोला भईया इसके अंदर से यह आगया हमारा net sale consideration 10 लाग और minus मैं कर रहा हूं cost of acquisition indexation तो आप दोगे नी short term में तो मैंने इस घर को खरीदा था कितने का 850 का आपको text चाहिए मैं 1.5 लाग पे देने के लिए तैयार हूं और क्या ऐसा हो सकता एक घर और खरीद लिया एक बार और दे दो मुझे 54 वाला deduction तो ये भी बच जाएगा मेरा 1.5 लाग रुपे क्या ऐसा हो सकता है क्या गौर्मेंट ने बुला भाई देख तेरी calculation तो एकदम गलत है अब हम अपनी calculation बताते हैं क्या होगा जिसके भी ये calculation थी पूरी गलत बोला हम बताते हैं तुझे calculation क्या गलती सर ये 54 नहीं दोगे बस इतना ही काटो ना पूरा क्यों काट दिया 54 नहीं दोगे तो 54 काटो बोला ये भी गलत है भाई सही calculation क्या है सेल है ना बोला हाँ शोट ट्रम कैपटल गेन निकलेगा बोला ये भी सही कर रहा है तू यानि 2022 23-24 के लिए निकाल रहे हैं 23-24 यानि 22 और 23 previous year सर तेरी जो सेल्स मानी जाएगी ना वो सेल्स तो मानी जाएगी तेरी 10 लाग की तुने बेचा है और लेस इसमें से करेंगे cost of acquisition कितने का खरीदा था उसने बोला सर मैंने खरीदा था 8 50 का बोला इस 8 तुने खरीदा कितने का पता इस 0 का अब तेरा capital gain कितना आएगा यानि अगर तु तीन साल बाद ये बेचता ना तो एक तो हम तुझे इस पर indexation भी देते और यहाँ minus करने भी देते लेकिन तुने 8 50 का पहले exemption ले चुका है और वो तुने rule को तोड़ा था तो पहले तो पिछले साल मुझे क्या पता तू आगे ऐसे करता तो पहले मैं minus ही नहीं करने देता पहले minus किया अब इस साल हमने क्या करा जो minus करने दिया था वापसी ले लिया क्योंकि यहाँ वैसे 8 50 minus होना चाहिए था मैंने इसको minus कितना करने दिया यहाँ पे सपोस करो पहले वो deduction लेता 6 लाक तो यहाँ हम इसे कितना minus करने देते 8 50 में से 6 minus करके सरफ और सरफ धाई लाक minus करने देते समझ रहे बात को तो यहाँ पे इसे 0 minus करने देंगे और इसका capital gain क्या होगा 10 लाक रुपे माना जाएगा और सर कौन सा capital gain होगा STCG यह हमारा अगले साल का calculation आएगा 2022 मैं again कहना चाहता हूँ कि मैंने उपर सारे detail नहीं लिखा है क्योंकि मेरे concept बता रहा हूँ 10 year के अंदर मैंने detail में सारा लिखा है भाई यह SSE क्या होता है कैसे लिखते हैं यहाँ पर ऊपर कैसे लिखा जाता है for the assessment year computation of capital gain for Mr. G for the assessment year और यह पूरा format सजा के अच्छे से लिखना है सर यहाँ note डालना जरूरी है note किस के लिए है section 54 के लिए note क्या देंगे if any SSE sold any residential house and purchase residential house within a year then exemption will be allowed under section 54 यहाँ पर note देंगे in case of SSE sold any purchase residential house within a three year then exemption will be cancelled तो यहाँ पर exemption क्या हो गया इसका cancelled हो गया इस सभी के note मैंने 10 year में दो दो liner है लिखे हुए है proper तरीके से जो आपको exam में लिख के आने किसी भी solution को देखोगे तो उसका यही रहेगा सर एक बार और ठीक अभी एक बार बताते हैं चिंता मत करो पहले आप एक बार देखो थोड़ा सा वक्त लो थोड़ा सा टाइम लीजिए थोड़ा सा टाइम लीजिए हाँ तीन साल बाद डेफिनिटली अगर बेचेगा और तीन साल बाद जब यह खरीदेगा तो उसे deduction भी मिल जाएगा क्योंकि deduction क्या कहता है देखो list कहता है 54 किसी सब के लिए सर section 54 सब के लिए condition है आपका assets अगर हुआ long term तो अब तीन साल बाद जब हम घर बेचेंगे तो automatic long term है section 54 activate हो जाएगा बोलेगा भाईया तेरा long term है तो मैं तुझे allowed करता हूँ deduction के लिए मैं एक बार फिर से समझा देता हूँ question में क्या था sir question के दो पार्ट थे इस question में जो हम कर रहे है एक पार्ट ये था simple सा पार्ट जो सभी बच्चों को समझ में आ गया अगर इस घर को जो इसने खरीदा है इस घर को इसे तीन साल तक नहीं बेचना था अगर तीन साल के अंदर अंदर इसने बेच दिया है तो ये जो यहाँ minus किया है अगली बार उसके cost of acquisition में से क्या हो जाएगा minus कर दिया जाएगा मैं यहाँ पर less कर रहा हूँ less कर रहा हूँ मैं exemption 54 का जो हो गया इसका cancel हुआ है वो मैंने यहाँ minus कर दूँगा और उसके according होगा मैं कुछ cases बना देता हूँ case number one case number one अगर वो purchase करता मैं पूछता जाओगा बस general answer देते जाएगा क्या होगा comment में लिखते जाएगा और मैं समझता जाओगा मुझे बताते जाएगा पहले मैं इसके लिए पूछ रहा हूँ उसने घर ना खरीदा होता घर या फिर मैं मान लेता हूँ घर खरीदा है purchase before one year एक साल खरीदा है पहले आठ पचास का क्या ये इस चववन के अंदर deduction ले पाएगा मैं भी इस point से बात कर रहा हूँ अगले point पे नहीं है बताइए एक साल पहले खरीदा आठ पचास का क्या deduction मिलेगा मिल जाएगा नंबर दो उसने खरीदा ही नहीं घर deposit कर दिया है in capital gain deposit account में for purchase of residential house खरीदेगा बाद में उसने deposit कर दिया है लेकिन deposit कब करना है सरे return file करने से पहले इस बात का भी ध्यान रखना है return file कहीं पता चल रहा है आपने deposit करना है बाद में करना है return file का है return file कब होता है सर हर साल का 31 यानि 31 March तक का काम है तो 31 साथ 2022 तक आपको return file कर लेना पड़ेगा और ये individual के लिए company वगरे के लिए allowed partnership के लिए ऐसा कोई allowed नहीं है तो सर आपको return file करने से पहले जमा करवाया अगर CG में तो मिलेगा तो deduction आपको मिल जाएगा पहले बताइए second point के अंदर deduction मिलेगा आपको clear है clear है ना third point मैं बोलूं अगर के मैंने CG में मैंने CG में करवाये जमा आठ लाक रुपे और ये करवाया 31,72022 को और बाकी के मैंने 2,080 जमा करवाये CG में 31,82022 को 31,82022 को मैंने CG के अंदर total 10,080 रुपे जमा किये हैं कुछ पैसे मैंने 31,7 को किये हैं और कुछ पैसे मैंने 31,8 को किये हैं 2,022 में यानि अगले साल होगा आठ या दस या फिर आठ लाख उना से यानि एट लैक एटी नाइन थाउजन फाइव हंड्रेट फिफ्टी फाइव कितने डिडेक्शन के लिए हैं यस कह रहे हैं कि तीन लाख सुमित आठ लाख शोयब आठ लाख आठ लाख आठ लाख सभी बच्चों का जवाब लगबग लगबग आठ लाख रुफ़े हैं बिल्कुल सही रिटन ये सारी बाते देखो आज करवा रहा हूं एक मैने बाद हम भूल जाते हैं इसलिए मैंने सभी के लिए चार्ट बना दिया कि अगर एक बार समझ में आ गया तो एक बार फट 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 पढ़ते जाओगे अभी मैं बता दूँगा और वो आपको क्लियर होता जाएगा ठीक है न तो सर यानि यहाँ पर डिडेक्शन कितना मिलेगा सिर्फ 8 लाख यू आर राइट अब यहाँ पर कोई दिक्कत नहीं है समझ में आ गया साड़े आठ का खरीद रहे तो आपका taxable income होना चाहिए डेड़ लाख रुपए क्योंकि यह साड़े आठ लाख रुपए पहले आपने government से exemption ले लिया था और government के rule को तोड़ दिया तो government ने बोला पहले वाले को करेंगे cancel यानि आपका डेड़ लाख रुपए आपका capital gain नह लगाएगा rate की अभी बात नहीं कर रहा स्रिफ और स्रिफ टेक्स की हम बात कर रहें पहले यहां तक सारी बाते clear हो गई होगे तो मैं आपको फटा-फट से theory पढ़ा दू चार्ट में किस तरीके से रहने वाला हमारा यहां तक clear है तो बता दीजिए चलिए सर theory देख लें पढ़ने का तरीका पता हो तो कोई दिक्कत नहीं आने वाली आपको section 54 चलिए आज आईए theory सर S3CG क्यों लिखा S3CG इसलिए लिखा क्योंकि यह बेच दिया इसने एक साल के अंदर-अंदर 24 महिने तक इसको hold नहीं किया इसलिए इसको short term capital gain बोलेंगे इसको short form में STCG बोल दिया मैंने ठीक है नहीं STCG में last class में बताया था short term capital gain में indexation allowed नहीं क्योंकि रुपय इतना ज्यादा fluctuate नहीं होता अभी मैं एक बार theory दिखा दूँ आपको चलिए sir आज आईए theory बे 54 54 54 55 55 55 हाँ जी दीरे दीरे पढ़ते जाएंगे और समझते जाएंगे फिर एक बार दिखा दूँगा मैं सारा का सारा hopefully आपको clear visual होगा मुझे तो यहाँ पर clear है हमने सारे सीरीज का एक ही चार्ट में complete कराएं कि जब आप capital gain revise करने बैठे हो तो एक बार में आपका हो जाए फटाफट से revision सर क्या कहता है सबसे पहले देखिए section 54 स्रिफ इस लाइन को पढ़ेंगे आगे वाली लाइन को कोई ध्यान नहीं देगा पढ़ने के लिए कहता है who can claim सर इसका claim कौन कर सकता है सरिफ individual और H.U.F. अगर कोई partnership ऐसा काम करता है कि मैंने घर बेच दिया तो नहीं साथ परसन बताये थे ना उसमें से individual और H.U.F. अलाउड है बागी किसी को अलाउड नहीं है सर assets जो transfer होगा कौन सा होगा residential house property होना चाहिए example building land आपका appartent there to जो की definition 22 में given था याद है ना section 22 में house property किसको बोलते हैं वो होना चाहिए whose is come in taxable under H.P. जो house property के लिए taxable होगा वो ही यहाँ पे valid होगा यहाँ तक समझ में आई बात आपको यानि सर कौन से assets बेचना है तो simple सी बात है भाई इतना क्यों घुमा रहा है घर बेचना है रहते हैं जिसमें वो ठीक है आगे की कहानी क्या कहता है सर आगे की कहानी देखें तो कहता है कि आपका क्या time होना चाहिए transfer कब करोगे तो कहता है period use possession assets कब होगा कहता है the assets should be transfer long term capital assets that is 24 महिने बाद वाला यह मैंने अलग से लगा दिया ताकि आपको समझ में जाए long term कब होगा 24 महिने के बाद वाला होना चाहिए यानि जो आप घर बेच रहे हो वो long term होना चाहिए सर इसके बाद क्या कहता है इसके बाद कहता है कि nature of capital gain इसके बाद क्या कहता है देखिए eligible क्या है सर आपको eligible का मतलब क्या है सर आप खरीदना क्या चाहते हो आपको खरीदना क्या है पहले तो गया कौन लेगा individual क्या बेचेगा घर बेचेगा कौन सा होना चाहिए long term होना चाहिए ठीक है अब sir आप किस लिए लिजी पर आपको deduction लेना है आपने बोला sir लेना है deduction तो मैं जो बता रहा हूँ वो काम करना है आप खरीदिये residential house property आपको weather acquired agriculture यह लाइन थोड़ा सा गलत हो गया मैं थोड़ा सा correction कर देता हूँ जिसके पास 10 year वो भी कर लेंगे कहता है residential house property acquire करना है यह line नहीं है यह line नहीं है आप भी cut कर लेना house property construction in India if CG does not अगर CG जो है capital gain वो exceed नहीं होना चाहिए 2 करोड रुपे से can purchase to residential house property और यह हमारा finance act 2019 में amendment आया था इससे पहले आपको सिर्फ एक घर खरीदने को दिया जाता था और 2 करोड की limit भी नहीं हुआ करता था यह 2019 के अंदर amendment आया था अभी तो बहुत जादा हो गया तो आपको मैंने लिख दिया है जिसके पास पुरानी book होगा समझ जाएगा यानि सर simple सी बात है eligible अगर आप deduction ले दिया गया खरीदने के लिए तो क्या लिखा है यहां पर maximum time कितना दिया गया खरीदने के लिए तो कहता ही purchase आपको करना है one year before two year after date of transfer जिस दिन बेचा गया उस दिन से if construction for three year date of transfer जिस दिन बेचा गया उस दिन से तीन साल आपको गिननने है चलिए sir quantum amount of deduction quantum का मतलब होता है कित कितना डिडेक्शन कितना माइनस करना है तो sir माइनस आपको करना है lower of आपका जितना भी investment है new assets और capital gain और investment जो दोनों में से कम होगा वो माइनस कर लिजिए जैसे कि 50 लाख रुपे का आपका capital gain है और investment आपका एक करूड का है तो कितना माइन करेंगे अगर आपका 50 लाख का capital इन्वेस्मेंट आपका 40 लाग है तो क्या माइनस करेंगे 40 लाग क्या यहाँ capital gain deposit में जमा करवा सकते हैं येस अलाव है एक पर फटा फट से मैं एक ही पेज पर सारा का सारा दिखा देता हूं ताकि आपको easily समझ में आ जाए चलिए सर 54 अगेन पर देते हैं who can claim individual asset transfer house property कितने time long term cg कौन चाहिए long term इसके बाद देखा जाए eligible residential house करीदना कितने 2 maximum खरी सकते हैं 2 करोड का होना चाहिए कब खरीदना एक साल पहले 2 साल बाद construction के लिए 3 साल lower amount और capital gain deposit यह हमारा पूरा 54 है और 54 को ऐसे ही आपको जो पढ़ रहे हो समझ रहे हो एक पूरा एक paragraph format में bullet point में आपको लिख के आना होगा exam के अंदर जो किस तरीके से लिखना वो theory भी मैंने बड़े अच्छे से explain किया हुआ है 10 year में आप जाएंगे तो 10 year के अंदर theory section में section 54 को मैंने अलग से explain भी किया यह तो chart है चार्ट के लिखा explanation भी किया हुआ है कि कैसे आपको लिखना है आप वहाँ पर मिल जाएगा आपको यह theory वाले section में बच्चे कहरें से थोड़ा blur हो रहा है कोई बात नहीं आप देख लीजिए मैं यह PDF आपके कर दूँगा upload और जिसको थोड़ा भी दिक्कत हो रहा है तो मैं क्या कर सकता हूँ बताओ क्या कर सकते हैं सर एक काम तो कर सकते हैं फिर वहाँ भी थोड़ा blur ही दिखेगा आगे काम आएगा अभी थोड़ी दिर बाद काम आएगा यह इस पूरे को capture कर लेते हैं फिर थोड़ा बड़ा दिखेगा आपको ओहो यह तो question पर आ गया चलिए जो बच्चे कह रहे हैं blur दिख रहा है समझ में नहीं आ रहा है उनके लिए अब आपको दिख जाएगा question दिखता है तो यह भी दिखना चाहिए ठीक है जो मैं visual करवा सकता हूँ वो max to max दिखा देता हूँ जिन बच्चों ने नहीं खरीदा बाकी 10 year ले लीजिए बाकी जिसने किताब लिया ऐसा नहीं है कि किताब के अंदर नहीं है किताब के अंदर भी सेम बात है बूली गई है क्या आपको clear visual है देख लीजिए 54 एक बार फटा फट पढ़ लिजिए किसी को दिक्कत है तो ठीक नहीं तो फिर हम अगला section तयार करते है चोवन भी सरिफ एक section में base बनाया गया इसलिए time लगाए बाकी section में तो provision बताना है फटा फट कहतम होना चालू हो जाएगा कह रहे हैं बच्चे कह रहे हैं सर हर question में section 54 का पढ़ेंगे क्या नहीं नहीं हर question में नहीं हर question में अलग अलग रहेगा ऐसा थोड़ी हर question में 54 का ही रहेगा tenure आपके पास शिवदास का tenure होगा उसके अंदर available है सारे नूर्स डाले हुए मैंने शिवदास का tenure लेंगे वो available है चलिए आगे बढ़ें ये देख लीजिए सबको clear है आगे चल लेते हैं sir capital assets section 54 खतम होता है श्यूर्ण झाल झाल